तो हे गाइस, कैसे हो आप सब। आज है मेरे पास BGMI के रिलेटेड काफी बड़ी एंड गुड न्यूज एंड साथ ही में हम लोग बात करेंगे अभी कम्युनिटी में करंटली क्या चल रहा है। बट उससे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करने वाले हैं S8UL versus Godlike के बारे में। तो गाइस आज हमको S8UL versus Godlike के पोकेमोन यूनाइट मैचेस देखने को मिले। फर्स्ट मैच के स्टार्टिंग में टीम Godlike 33 एंड 2 से आगे चल रहे थे, बट फिर हमको S8UL की तरफ से कमबैक देखने को मिला। वो गेम को वो लोग फिर 617 एंड 33 से जीत लिए। इसके बाद आया था गाइस सेकंड मैच, जिसके बाद अगेन टीम Godlike 191 एंड 103 से आगे चल रहे थे, बट फिर अगेन हमको S8UL की तरफ से कमबैक देखने को मिला। ये गेम को वो फिर 573 एंड 191 से जीत गए। वेल इसके बाद गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल हमको थक भाई की तरफ से कुछ मैसेज देखने को मिले, वो ये लिखे 2-0 Godlike in Pokemon Unite, हमारे पास 100 प्रॉब्लम्स होगी लेकिन डैश डैश डैश। वेल इसके बाद क्या हुआ गाइस, काफी team Godlike fans Godlike की मैनेजमेंट को जाकर बोल रहे थे कि Godlike के हमको पोकेमोन यूनाइट की काफी बेकार परफॉर्मेंस देखने को मिली। फिर इसके बाद गाइस ये चीज पर Godlike हेडीज रिप्लाई किए कि एग्जैक्टली Godlike की लाइनअप के बारे में क्या सीन है, अब देख लो।
देखो, as I said you before, this is a very new lineup, ठीक है? इस पे मैं बोला एक्सपेक्टेशंस मत रखो स्टार्टिंग से। If they perform, they perform, if they don't, they don't. And as I said you also, winter आ रहा है अपना, विंटर ओपन, उस पे ट्रांसफर विंडो भी ओपन है। The main thing is there are not that much of good players in the market to you know form a team right before the tournament and compete. Time लगता है। और तुम लोग को ठीक है, जो बोलना है बोलो, I am here. तो रिजल्ट्स भी सेम ही रहेगा जो पहले से पोकेमोन लाइनअप रखे स्टार्टिंग से, सोल हो गया, आरएनटी हो गया, they only gonna win and they gonna represent India and Japan. तो
Uh, wait for you know the next league, I mean the next you know tournament, and then yeah, you will see some changes. That's all I can say for now.
और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं BGMI के बारे में काफी बड़ी एंड गुड न्यूज के बारे में। तो परसों की वीडियो में गाइस मैंने आपको बताया था BGMI से रिलेटेड एक पैनल टॉक होने वाली है फाइनली, जो कि आज हो गई। उसकी फोटोज आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो। वेल ये टॉक में हमको क्राफ्टन से करण पाठक भी देखने को मिले थे। एंड गाइस ये पैनल टॉक का पार्ट थे ग्लोबल ई स्पोर्ट रुशिंदर सिन्हा। इसके बाद जब वो लाइव आए वो ये पैनल टॉक के बारे में बात किए कि फाइनली इंडस्ट्री में जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ में क्राफ्टन एक राउंड टेबल मीटिंग करेगी एंड साथ ही में बैक एंड में वो चीजों के ऊपर काम चालू कर दिए हैं। एंड इसके अलावा गाइस वहां पर काफी सारी चीज के बारे में बात हुई। फिर फर्दर इस पर रुशिंदर सिन्हा ये बताया कि ये ईयर के एंड में एंड 2025 में हम लोग क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, आप देख लो।
ये साल खत्म होने से पहले you will have a lot of updates about 2025 का BGMI का। मैं I won't use the word roadmap because that word has been used and and अभी what people know and understand of a roadmap is completely lost, so वो word has lost all meaning. But you will know the future of what is going to happen in 2025 for BGMI by the end of this year.
Well इसके बाद गाइस BGMI से रिलेटेड जो भी अपडेट्स हैं उसके बारे में मेजी बात की एंड काइंड ऑफ रिवील कर दिए कि जिस चीज की वजह से पिछले कुछ दिन में BGMI का सीन हमको थोड़ा डाउन देखने को मिला था, फाइनली वो चीज अब सोल्व होने वाली है। हमको एक रोड मैप देखने को मिलेगा एंड कभी तक हम लोग वो चीज एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एंड साथ ही में क्या नेक्स्ट ईयर जो ई स्पोर्ट वर्ल्ड कप होने वाला है उसमें कोई हमको इंडियन टीम भी देखने को मिल सकती है, आप देख लो।
दिसंबर में तुम्हारा रोड मैप आने वाला है, मिड दिसंबर में 16, 17, 18 कभी भी, कि अगले साल कौन कौन से इवेंट्स होने वाले हैं।
हमेशा की तरह BGIS पहले होगा, फिर BMPS होगा, फिर क्या पता सच में कुछ और हो जाए, फिर कुछ और हो जाए। 2025 में एक्सपेक्टेड है कि शायद सच में कोई टीम चली जाए बाहर, एक्सपेक्टेड है, होगा नहीं होगा वो मुझे नहीं पता। अगर EWC में इनवाइट मिलता है तो मिलता है, नहीं मिलता है तो फिर जो है वो है। पर मैं मान के चलता हूँ कि सच में अगर मिल गया EWC में इस बार इनवाइट तो मज़ा आ जाएगा।
तो यार गाइस सब कुछ फाइनली सॉल्व होने वाला है। ऑलरेडी मैंने आपको बताया था, don't worry BGMI will come back for sure. और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं ड्रीम हैक के कुछ अपडेट्स के बारे में, जहां पर हमको Jonathan versus Techno Gamerz का एक मैच देखने को मिला था। तो वो मैच को गाइस Jonathan जीत लिए थे, उसका एक विनिंग मोमेंट यहाँ पर मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ, आप देख लो।
एनर्जी क्यों डाउन हो गई? Oh, what a sweet moment, what a sweet moment. Uh, lovely, absolutely lovely. वापस भी कर दी।
वेल ये सेम इवेंट में गाइस हमको सरप्राइजिंगली लास्ट डे पर Scout भी देखने को मिले। अचानक से इसके बारे में वो अपडेट देते हुए ये कहे।
आज स्ट्रीम होने वाली है रात को, बट बहुत ज़्यादा ही छोटे नोटिस पे मेरे को हैदराबाद आना पड़ा। मिलते हैं, अगर आप लोग ड्रीम हैक आए हो या फिर कॉमिकॉन आए हो, मॉन्स्टर बूथ पे आओ, वहाँ मिलते हैं हम लोग। और ये देखो कौन आ गया बनारस से। स्टॉप हाइडिंग ब्रो। मैं बहुत कम टाइम के लिए हूँ, बट अगर आप आए हो तो make sure to drop by Monster Energy booth.
और गाइस नेक्स्ट एक थोड़ी सीरियस अपडेट है, हम लोग बात करने वाले हैं Payal Gaming के बारे में। तो गाइस Payal बात की अपने पिछले एक मंथ के बारे में। पास में गाइस मैंने आपको बताया था कुछ लोग उनके अगेंस्ट कुछ वीडियोस बनाए थे, तो वो सब पर उनका क्या रिएक्शन है इस पर बात करते हुए आज वो ये कहीं।
कुछ लोग बहुत वीडियोस बना रहे थे अपने ऊपर और फिर मुझे उन लोगों को भाव नहीं देना था, कुछ you know कुछ जवाब ही नहीं देना था। मैंने बोला नो अटेंशन, या अटेंशन ही नहीं मिलेगी तुमको। लोग गैम्बलिंग प्रमोट करते हैं and they have guts to say those things. I mean नाम भी नहीं लेना मुझे तो। तो मैंने बोला कि हम कुछ जवाब ही नहीं देंगे, इग्नोर करो। I was feeling so so depressed actually. मैं इतना इतना नेगेटिव मैंने कभी फील नहीं किया अपनी लाइफ में जितना ये लास्ट एक मंथ में इतना नेगेटिव फील करी थी ना मैं। I was so sad, depressed, everything was revolving around my head कि यार ये ऐसा बोल रहा है, वो वैसा बोल रहा है, ये।
और गाइस नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है घातक भाई की तरफ से, वो स्ट्रेट अप रिप्लाई कर दिए कुछ लोगों को। एग्जैक्टली वो अपनी स्टोरी से ये लिखे, ट्राइडेंट ई स्पोर्ट ये नाम जो कि आप हर जगह सुन रहे हो, ये पावर हाउस जस्ट अभी आठ महीने पहले ही शुरू हुआ है। जो लोग भी हमको डाउट कर रहे थे या फिर अंडर एस्टिमेट कर रहे थे, आप लोग का thank you. देखते रहना ट्राइडेंट ई स्पोर्ट यहाँ पर लहरें बना देगी। जो आप वर्ड्स बोलते हो वो केवल हमको स्ट्रॉन्ग ही बनाते हैं। हम लोग यहाँ पर कम्पीट करने नहीं आए हैं, हम लोग यहाँ पर डोमिनेट करने आए हैं। तो यार गाइस हर तरफ से लहरें चालू हो चुकी है। Let's see 2024 का एंड एंड 2025 कैसा होने वाला है। तो जो भी होगा उसका आपको पता ही है गाइस, सारी अपडेट्स आपको मिल जाएगी। उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं Neyoo के बारे में। तो कल की वीडियो में गाइस मैंने आपको बताया था काइंड ऑफ Neyoo ये रिवील किए थे कि फ्यूचर में वो हमको गुजरात टाइगर्स के साथ में देखने को मिलेंगे। तो कुछ लोग गाइस उनसे पूछ रहे हैं वो हमको कभी तक देखने को मिलेंगे एंड साथ ही में वो बात की है कि फ्यूचर में वो अब अलग अलग गेम्स ट्राई करने वाले हैं अदर देन BGMI also. आप देख लो।
अपन अलग अलग चीज़ें ट्राई करेंगे।
जॉनी भी खेलता है ना वाले अलग भाई, अ- अपन अभी वर्सेटाइल गेमर बनने का अपना टाइम आ चुका है। तो अलग अलग games, fun games, group games, आपको अलग अलग चीज़ें दिखाऊंगा मैं। आरपी कभी कभी, समझ रहे हो? एक गेम पे अभी अपन स्टक नहीं रहेंगे ब्रो। वॉचिंग मत देखो भाई, वाला मस्त गेम वॉचिंग देखो नहीं भाई, दो सौ आने दो, सौ आने दो, करना है तो करना है।
और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं वशिष्ठा ई स्पोर्ट दिवाली बैटल मेनिया के बारे में। तो फाइनली गाइस हमको इसके विनर्स मिल गए हैं, चैंपियंस बने हैं carnival gaming, then runners up रही हैं team jelly and second runners रहे हैं कारूनाडू ई स्पोर्ट एंड ये टूर्नामेंट में एमवीपी बने हैं सीजी हेक्टर। और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं BGMI scene and global e sport के कमबैक के बारे में इन बीजीएमआई लाइनअप्स। तो वीडियो की शुरुआत में तो गाइस हमने देखा ही है बीजीएमआई के बारे में हमको फ्यूचर में क्या देखने को मिलेगा। तो कुछ टाइम पहले ग्लोबल ई स्पोर्ट जो अपनी लाइनअप को शट डाउन कर दिए थे वो बीजीएमआई में कमबैक करने वाले हैं एंड वो लाइनअप में हमको कौन प्लेयर्स देखने को मिल सकते हैं। पहले ये चीज के बारे में ग्लोबल ई स्पोर्ट के ओनर बात किए, आप देख लो।
रुशिंद्र जी, हेक्टर वाली बीजीएमआई लाइनअप उठा लो please please please. Look, I have said this, I said this to everyone that came and met me yesterday at DreamHack and Comic Con as, as well. We are actively having conversations with some players in BGMI so that we can set up our roster. We are looking to come back and reinvest in BGMI with the sole intent that हम लोग long term के लिए build करें, हमको short term नहीं चाहिए, because in the last 4 years हमने PUBG Mobile हो या BGMI हो, जो भी roster setup किए वो rosters जीते हैं। We have created multiple winning rosters in BGMI. Now we don't want to keep changing rosters. जो roster हम अब लेंगे, we are going to ensure that that roster is our long term roster. 3 साल, 4 साल, 5 साल के लिए साइन करेंगे। तो ऐसे प्लेयर्स के साथ हम बात कर रहे हैं और ऐसे प्लेयर्स को ही हम लेना चाहते हैं। एक टूर्नामेंट, एक साइकिल, एक इवेंट, एक साल के लिए भी नहीं चाहिए।
एंड गाइस कार्निवल गेमिंग की एक्स लाइनअप के बारे में बात कर रहे हैं तो नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है गॉब्लिन की तरफ से। वो बात की अभी करंटली उनकी फेवरेट बीजीएमआई टीम कौन सी है, आप देख लो।
की फेवरेट बीजीएमआई टीम अभी के लिए एक्सपार्क एक्सपार्क एंड रीजन? भाई दो ऑफिसर जीते यार और क्या।
फेवरेट बीजीएमआई टीम सोल अच्छी लगती है, पर Godlike बहुत पसंद है।
और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं Godlike कीकी के बारे में। तो कुछ टाइम पहले गाइस मैंने आपको बताया था Godlike कीकी अनाउंस कर दिए थे कि उनकी तरफ से अब हमको डिफरेंट कंटेंट देखने को मिलेगा। तो उसके लिए वो अपने इंस्टाग्राम से सब लोग को अनफॉलो कर दिए थे, उनकी केवल एक ही फॉलोइंग है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो गाइस वो बात किए थे वो ऐसा क्यों कि आप स्क्रीन पोस्ट करके पढ़ सकते हो। बेसिकली यहाँ पर वो बात किए कम्युनिटी में हेट के बारे में, बट इसके बाद वो Godlike के बारे में भी अपडेट देते हुए ये कहे, एग्जैक्टली वो ये लिखे Godlike में ऑलरेडी बता चुका हूँ कि मैं अपना अलग कॉन्टेंट करने वाला हूँ, उनको पता है उन लोग से कोई सी नहीं है। और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं लोल्स के बारे में। तो कल हमने देखा है तब वो अपने टीममेट्स के साथ मिलकर एक न्यू वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिए थे, basically of 94 finishes in a single match. तो इसके बाद गाइस आज वो बात किए नए वर्ल्ड रिकॉर्ड्स बनाने के बारे में, आप देख लो।
हालत खराब हो जाती है भाई ये सब करने में। अब बस हो गया भाई, अब इसके ऊपर अगर कोई तोड़ता है तो मैं प्लान करूंगा, सोचूंगा तोड़ना है नहीं तोड़ना है। अभी भाई माँ कसम भाई, वो जो होता है ना कि मैं मेरा हंड्रेड परसेंट दे रहा हूँ, वैसा हो गया है, खुद के लिए टाइम ही नहीं बच रहा है। जैसा कॉम्पी का सीन था उसमें ऐसे, इसमें ऐसा ही है, बहुत पेशेंस चाहिए भाई, एक ही दिन में नहीं होगा।
और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं एस पावर के बारे में। तो गाइस एस पावर का भी हमको पॉडकास्ट देखने को मिलेगा विद इंसेन अरीना। इसके बारे में हमको एक ट्रेलर देखने को मिला था, यहाँ पर मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ, जहाँ पर वो काफी सारी चीजों के बारे में बात करने वाले हैं, आप देख लो।
हाइड्रा में सैलरी मिलती थी?
ट्यूसडे रात को या तो वेडनेसडे सुबह मैंने हाइड्रा छोड़ दिया, उतना क्विक था वो।
बट then उसके बाद हाइड्रा के बाद क्या हुआ आपकी लाइफ में? फिर कौन सी टीम ज्वाइन की? 8 बिट।
एडविट में भी सब सही चला, सब सही चला, लेकिन फिर मेरे को जब मैं वहाँ पे भी खेल नहीं पा रहा था क्योंकि वो लोग चार अच्छा खेल रहे थे, वो लोग अपने रास्ते हम अपने रास्ते हो गए। फिर उसके बाद गॉडल गया, तो गॉडल में जाने के बाद बीजेएमएस ठीक है बुरा गया, मेरा फर्स्ट लाइन था लेकिन थोड़ा खराब लगा।
अचानक से पावर को बेंच कर दिया गया and then Power went to Godlike.
मैं बेंच नहीं बोलूंगा बट थोड़ा बहुत अच्छा खासा मिसअंडरस्टैंडिंग था वो, और वो क्लियर नहीं हुई तो फिर मेरा वहाँ से फेयरवेल बन गया।
हम्म।
और गाइस नेक्स्ट एक स्पोर्ट्स से अलग न्यूज़ है, हम लोग बात करने वाले हैं ये साल के one of the biggest match Mike Tyson versus Jake Paul के बारे में। तो फाइनली गाइस आज ये मैच हुआ, बट उसके पहले हमको एक काफी बड़ा ब्लंडर देखने को मिला। लिटरली जो टाइम पर नेटफ्लिक्स पर ये लाइव स्ट्रीम चालू हुई कोई उसको देख ही नहीं पा रहा था, सब लोग की स्क्रीन पर केवल बफरिंग ही शो हो रहा था। इसके बारे में एक जन ये लिखे, जो भी आप ये ट्विटर पर ट्वीट कर रहे हो इसको बंद करो, आप लोग की स्ट्रीम बफर कर रही है। Then एक जन ये लिखे, your servers zero stars. Then एक जन ये लिखे, ये लोग को शर्म आनी चाहिए भाई, हम लोग ये लोग की सर्विस यूज करना चाहते हैं एंड हमको ये मिलता है बफरिंग। पहले ये सेम इवेंट में गाइस हमको इंडियन बॉक्सर नीरज गोयत का भी एक मैच देखने को मिला था जिसको वो जीत गए। वेल फाइनली गाइस अगर बात करें Jake Paul and Mike Tyson के मैच की, तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो गाइस ये मैच पूरे आठ राउंड तक चला था, बट इसके बाद जेक पॉल ये मैच को जीत लिए। लेकिन जो टाइम पर गाइस हमको मैच के बाद इंटरव्यू देखने को मिला, वहां पर Mike Tyson kind of Jake Paul के ब्रदर लोगन पॉल को चैलेंज कर दिए बॉक्सिंग मैच के लिए नेक्स्ट ईयर। एनीवेज नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है S8ul Sid की तरफ से, वो बात की है टीम सोल के बारे में। टीम सोल की तरफ से गाइस हमको थोड़ी लो परफॉर्मेंस देखने को मिली थी, जिसके बाद कुछ लोग ये लिखने लगे कि ये पर्टिकुलर प्लेयर को टीम से चेंज कर दो। फिर इस पर रिएक्ट करते हुए सिड ये कहे,
मिस्टेक्स हो रहे हैं, हग रही है तो हग रही है, मिस्टेक्स हो रहे हैं, गू खा रहे, फाइट्स हार रहे हैं, जो भी हो रहा है। अगर मेरे पास इस चीज का आंसर होगा कि टीम क्यों हग रही है तो मैं उस चीज को फिक्स कर दूंगा। कुछ लॉजिक नहीं है उस क्वेश्चन में जो तुम लोग मेरे को पूछते हो। कुछ एड्रेस करने के लिए मेरे पास अगर कुछ होगा तो मैं एड्रेस कर दूंगा, कुछ चेंज करने वाला रहूंगा तो मैं वो चेंज कर दूंगा। बट तुम लोग अगर एक्सपेक्ट कर रहे हो कि स्किप्स को हटा दो, रोनी को हटा दो, because Twitter पे तुम लोग आरआर कर रहे हो, इसका मतलब टीम से मैं किसी को भी हटा दूंगा, ऐसा नहीं होगा। हम कोई आंडू पांडू टीम नहीं है, ऑर्ग नहीं है जो बार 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 प्लेयर्स बदलते रहेंगे, नहीं होगा ये चीज। टाइम देना पड़ेगा थोड़ा सा, टाइम के बाद भी अगर नहीं हुआ फिर चेंजेस होंगे। सेमीफाइनल से खुश रहते हो, फाइनल सकते हैं, अचानक से हल्ला बोल देते हो कि गू खा रही है, गू खा रही है। मैं समझ रहा हूँ तुम लोग का पॉइंट, बट मेरे को बीटी मत दो मेरे स्ट्रीम पे, मेरे पास कुछ बताने के लिए होगा तब मैं दे दूंगा, बता दूंगा।
तो बस गाइस फिलहाल के वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आई तो गाइस वीडियो को लाइक जरूर कर देना एंड मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।